हुआ हेलो फ्रेंट्स मैं आज आपके लिए क्लास टेंथ का चेप्टर नंबर फाइफ उसकी एक्साइज 5.1 लेका है हूँ चलो अपन सौल करते हैं इसमें बोला है कि राइट फॉर्स फॉर्टम अपने को चार्टम बतानी है इसके अंदर और उसमें बताया कि उसकी फॉर् इसलिण हुगे तो फॉर्स उति हुदी वह क्या होती है पॉस्टम हम को इस बोलते है अपन तो अ ही सेकनल टंड चोग वह ऑं आफेन हो गए 5प춰 सेकने टू होगी 10 प्लस डी कता है 10 इस 20 तर्धर मों कितने होगी 10 म्ट्स की into d कितना है 10 10 लिख दिया तो यह हो जाएगा 30 and a4 that is 10 plus 3 into 10 that is 40 so ap forming क्या होगी ap जो form होई है वो दो होगी 10 20 30 40 and 40 and so on अपने को चार ही पुछा इसलिए अपन चार निकाली बाकी आगे भी बन सकती है ठीक है सिंपल है दोस्तों सेकंड वाले में क्या करना है सेकंड वाले में वापिस सेम प्रोसेस है एप होई रहेगी चार तम निकाल लिए तो यह बन होगा अपना मैं चैक है एक है एक क्या होंगा एक क्यो बनॉस टू बटके शीरो तो इसका जिकाल होगे और और 4B 0 ही आएगा तो एक पता ही थ्री इंटो जिरो एनिटिंग मुल्टिप्लाइब एफ सीरो-जीरो तो यूथ्ट फॉर्म हार ही हो क्या हो रही है मैनलस टू मैनस टू मानस टू अन मैनस टू इसलोजनल अपिक कॉपन का बिदिश्रिंस अका सेम इस फिरो ठीक है 2nd का 3rd part करते हैं 1st वाला दे रखा है A1 दे रखा है अपने को A1 की value क्या है? 4 A2 क्या है? A plus D A plus D में क्या होता है? 4 plus और minus यहां पर है तो minus 3 into 1 A plus 1 D तो इसका answer क्या हैगा? 4 minus 3 That is 1 Simple है 2nd 8 3 A3 में क्या होगा? 4 plus क्योंकि 1st हम 4 इसले लेना है क्योंकि A4 है और D की जागे D की जागे क्या अपने value आ रही है? minus 3 that is equals to यह कितना होजाएगा? minus 6 4 minus 6 is minus 2 और A4 that is 4 plus 3 into minus 3 that is 4 minus 9 that is minus 5 okay तो अपनी AP क्या हो गई? AP अपनी हो गई है 4 1 minus 2 and minus 5 बन गई AP and so on जलती लेगी है अपने को चारी पूछिए 5th वाला पार्ट करते है question number 2nd का first अपने को term दे रखी है minus 1.25 second term जो होगी that is minus 1.25 मतलब की अपने इसको लिख सकते है A plus 1D that is minus 1.25 plus 1 into D कितना है minus 0.25 जब अब अब इसको प्लस करोगे तो यह हो जाएगा minus 1.25 minus 0.5 0.25 यह हो जाएगा minus 1.50 जब इसको आड़ करोगे तो 1.50 वो भी मैनस में A3 देख लेते है A3 क्या होगा A plus 2D that is A कितना है minus 1.25 plus 2 into D कितना है D है minus 0.25 ओके अब इसको अगर आप solve करोगे तो इसका answer आएगा minus 1.25 plus 0.50 और यह आएगा answer minus में तो यहां minus का sign लगा ज़ते है plus minus is minus minus 1.25 minus 0.50 that is minus 1.75 okay और 4 टम भी निकाल लेते हैं वो भी easy है A plus 3D एक इतना है minus 1.25 जब तक आप इसके प्रैक्टेस नहीं करोगे तब तक अच्छे से नहीं आएगा थोड़ा सा एक बार इसको दो तिन वार प्रैक्टेस करोगे तो पढ़िया हो जाएगा 0.25 तो इसको multiply करोगे तो it will become minus 1.25 minus 0.75 तो this will equal to minus 2 okay तो अपनी AP क्या form हो गई है AP form हो गई है minus 1.25 और minus 1.50 minus 1.75 and minus 2 चलिए चलिए फ्रेंड्स फूर्थ पार्ट भी करते है फूर्थ पार्ट में क्या देर रखा है A1 कितना है अपना minus 1 that is first time second क्या है A2 A2 होता है A plus 1D तो A कितना है minus 1 और D कितना है 1 into 1 by 2 that is minus 1 plus 1 by 2 LCM नहींगे तो यह 2 उदर देल जाएगा तो यह हो जाएगा minus 2 plus 1 by 2 that is minus 1 by 2 A2 simple है next A3 A3 में क्या है कि minus 1 मतलब A plus 2D a plus 2D that is minus 1 plus 2 into 1 by 2 तो हाफ से हाफ कड़े जाएगा cancel हो जाएगा तो यह कितना बचा minus 1 plus 1 that is यह भी कड़े जाएगा तो 0 बचा simple है और A4 A4 में क्या हो रहा है A plus 3D that is A कितना है अपना minus 1 plus 3 into 1 by 2 D अपना 1 by 2 है तो that is minus 1 plus 3 by 2 LCM लेंगे तो LCM आएगा minus 2 plus 3 upon 2 okay तो इसका अंसर आजाएगा 1 by 2 तो यह अपनी terms हो गई है इनको आपन एपी निख देते हैं एपी 4 term क्या होगी minus 1, minus 1 by 2 0 and half ओके तो यह अपनी एपी होगी कुछ नबर 4 हो गया